असलाम अलेकम वार्ज, वेलकम बैग, इस वीडियो का टॉपिक है, Create Sample Line with Width Target in Civil 3D, तो अगर आपके पास कुछ ऐसा डेटा है, जिसमें आपको Variable Sample Line की Width Required है, तो आप इस मेथड को यूज करते हुए बड़े इजी लिए आप अपनी Sample Line Creator कार सकते हैं, तो मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ, यहाँ पर हमारे पास डेटा है, यहाँ पर हमारे पास अग्जिस्टिंग सर्फस है, और अलाइनमेंट है, तो अर्थफर की क्वांटिटी के लिए हमें यह Variable Sample Line Required हैं, तो हमने जो है किसी टॉपिक पर बात करनी है, तो यह जो सर्फस है, फिल हाल मैं इसको जो है, इसका Style Change करता हूँ, इसको मैं Border Only कर रहा हूँ, यहाँ पर यह जो सर्फस है, अभी इसको मैं Set करके, इसमें से Border Accept करता हूँ, Border हमारा Accept हो गया है, अभी सर्फस हमें Required नहीं है, यहाँ पे मैं इसको hide कर देता हूँ अब यह जो border accept हुआ है इसमें हमें जो है कुछ line required है बौर्डर वाली right और left की तो उसके लिए जो है मैं पहले इसको break करता हूँ और यहाँ पे मैंने इसको break कर दिया फिल सेम command मैंने repeat की और यहाँ पे मैंने इसको इस point तक break कर दिया इस line को मैंने delete कर दिया सेम last portion पे भी हमने इसको break करना है PR OK सेम command और यहाँ पे फिर आपने इसको break कर देना है line को हमारी break हो चुकी है अभी हमने इन line को अभी तक यह जो है यह 3D poly line है इनको हमने पहले 2D poly line में convert करना है इसके लिए हमने modify tab में जाना है design panel और convert 3D to 2D poly line अभी अगर आप देखें इसको तो यह poly line है अभी हम इससे अपनी alignment बना सकते हैं alignment from object की option हम भी use करेंगे इसके लिए पहले मैं left side में alignment कर रियाट कर रहा हूँ यहाँ पर alignment का नाम जो है वो मैं left enter करता हूँ और यहाँ पर मुझे इसमें curve अगरा कुछ नहीं चाहिए alignment हमारी create हो गई है second line को मैं select करता हूँ from object same direction है और यह हमारी right alignment होगी label मुझे नहीं required इसमें two alignment हमारी right और left की create होगी है यह right है और यह left है अभी हमने इसमें sample line create करने sample line option पर मैंने click किया right click किया यहाँ पर मेरे पास जो है मैंने center line click करनी है select करनी है तो यह मेरी center alignment है मैंने just इसको ok किया है यहाँ से मैंने इसको by range of station की option को check किया है यहाँ पर कुछ setting है पहले हम वह कर लेते हैं यहाँ पर along tangent जो है increment 10-10 meter पर चाहिए तो मैं इसको 10-10 meter assign कर रहा हूं और start और end में भी चाहिए मुझे और मुझे जो मेरे horizontal geometry point वहां पर मुझे required नहीं है super elevation station पर मुझे required है तो मैं इसको भी true कर देता हूं अभी यहाँ पर यह जो width target है मारे पास यहाँ पर generally जो है वो manually enter किया जाता है मैं यहाँ पर alignment को target कर रहा हूं तो मैंने false value को true कर दिया और यहाँ पर मेरे पास अभी option आ गई है target के लिए तो पहले वाले में मैंने left alignment select की है second वाले में मैंने true किया और इस तफ़ा मैं जो है इसको rank से select करता हूं यह मेरी right alignment है ओके बाकी सारी settings same रहेगी जस्ट इसको okay करें आपकी sample line creator हो गई है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह मारे super elevation के जहाँ पर station थे वहाँ पर भी create हो गई है और बाकी alignment है वहाँ पर 10-10 meter पर create हो गई है तो अगर आपको exact है इधर तक ही required थी surface size तक तक यहां तक आप ले सकते हैं नहीं तो यह जो हमने polyline create की थी आप इनका offset लेके जितनी आपको बाहर required हो आप उतना offset लेके उसके बाद इसकी alignment बनाते इसको create कर सकते हैं तो अभी अगर आप इसकी width चेक करना चाहते हैं कि heart station पर यह कितनी-कितनी width है किसी भी sample line पर select करें किसी को और sample line group property में जाएं यहां पर आपने यह sample line tab में आना है और यहां पर आपने fast file पर click करना है और last file पर click करना है यहां पर आपने copy all करना है और यहां पर आपने Excel में आना है एक्सल और नूउ फाइल ले लेनी है और यहां पे आपने कंट्रॉल भी प्रेस कर देना तो आप देखेंगे कि यहां पे पेस्ट हो गई है यह लैप्ट ऑफसेट है यह राइट ऑफसेट है और यह जो भी इनकी विट है वह इसमें हमें अवेलेबल है अभी तो इस तरह से आप अपनी variable sample line जो है वो target करके भी create कर सकते हैं उमीद है आप लोगों को ये video पिसंद आया होगा अगर video आपको अच्छा लगए तो आप इसको like जुरूर करें share जुरूर करें और कोई भी अगर आपका question है तो आप post जुरूर करें comment section में thanks for watching अल्ला आफिस